साथियों नमस्कार, हमारे गोट केयर चैनल में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके लिए एक विशेष जानकारी लेके आए हैं और वो जानकारी है बकरियों के चर्म रोग से संबंधित। साथियों, आप सभी को पता है कि जब भी किसी बकरी को चर्म रोग हो जाता है या खुजली आने लग जाती है या बाल झड़ने लग जाते हैं, सबसे पहला हम काम करते हैं कि ये हाईटेक प्लेटिनम जो इंजेक्शन है वो लगाते हैं। हाईटेक में भी कई प्रकार के इंजेक्शन आते हैं, हाईटेक प्लेन आता है, हाईटेक एफ आता है, हाईटेक प्लेटिनम आता है। लेकिन जहाँ पे बात चल रही है चर्म रोग की यानी स्किन प्रॉब्लम की, तो उसमें आपकी ये जो हाईटेक प्लेटिनम है इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट है। चालीस किलो की बकरी के लिए हमें एक एम एल चमड़ी में लगाना है, सबकट लगाना है। चालीस किलो से अगर ऊपर है तो आप दो एम एल यूज़ कर सकते हैं। चालीस किलो से बीस किलो तक आप एक एम एल यूज़ कर सकते हैं। बीस किलो से नीचे आपको हाईटेक जो प्लेन इंजेक्शन आता है वही यूज़ करना है। तो पहला काम तो हो गया इंजेक्शन का। इसके अलावा अगर मान लीजिए ज़्यादा तकलीफ है तो हम एंटीबायोटिक यूज़ कर सकते हैं या सी पी एम वगैरह, या सी पी एम की जगह मान लीजिए कई बार जब अधिक प्रॉब्लम है तो आइसोफ्लूपेराडोन भी यूज़ किया जा सकता है। विशेष तौर से ये इंजेक्शन जो है वो आता है प्लेटिनम जो है वो चर्म रोग में बहुत ही शानदार रहता है। इसके अलावा यहाँ पे बात सिर्फ यहीं ख़त्म नहीं होती, हमें लाल दवा से यानी पीपी से, पीपी ये आप देख ही रहे हैं फोटो में, पीपी से अच्छी तरीके से वॉश करवाना है। यानी बकरी को हम थोड़ा सा लाल दवा का पानी तैयार कर लेंगे, एक लोटे जैसे आधा लीटर हमने पानी लिया, उसमें आपने पाँच सात दाने डाल दिए पीपी के, तो वो लाल सा हो जाएगा। तो लाल सा करने के बाद उसका एक तरफ से अच्छे तरीके से उसके पूरे शरीर को जो पोछा लगाना कहते हैं वैसे आप कर दें धूप के समय। ऐसा नहीं हो कि सर्दी के समय आप कर दें, सुबह या शाम धूप निकली, अभी जैसे सर्दी का मौसम है तो सर्दी के मौसम जब धूप निकलती है उस समय आप ये काम कर दें। इसके अलावा जहाँ पे भी स्पॉट बन गए, कई बार क्या होता है कि जब स्किन प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाती है तो जगह जगह स्पॉट बन जाते हैं, तो स्पॉट में जो सबसे अच्छा काम करता है वो ये ऑइंटमेंट है, किस्किन। किस्किन ऑइंटमेंट स्पॉट जहाँ पे भी हो रखे हैं बहुत ही शानदार काम करेगा। जहाँ जहाँ स्पॉट है वहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं। पहले लाल दवा से धो लें और लाल दवा से धोने के बाद वहाँ पे लगा दें, बहुत ही अच्छा रहेगा। इसके बाद मुख्य बात शुरू होती है और मुख्य बात यह है कि हर स्किन डिजीज़ के पीछे जिंक का, कॉपर का, इनका बहुत बड़ा हाथ होता है और जिंक का बहुत बड़ा रोल होता है बकरियों में और भेड़ों में। तो जिंक का जो ये आप पाउडर देख रहे हैं, ग्लाइसिन चिलेटेड जिंक जो पाउडर है, ये पाउडर ज़्यादा बड़ा नहीं आता है, जैसे दो सौ ग्राम के आसपास आता है, लेकिन हमें बकरियों को देना कितना है, सिर्फ दो ग्राम।
ओनली टू ग्राम, यानी ज़्यादा देना ही नहीं है, दो ग्राम रोज़ देना है। और वो भी इसे अकेले नहीं देना है, इसे हमें जो नॉर्मल मिनरल मिक्सचर आते हैं या फिर आपके एरिया में अगर ये मिल्कोफीड प्लेटिनम मिल जाए तो मिल्कोफीड प्लेटिनम में चौबीस विटामिन और मिनरल्स का कॉम्बिनेशन है, तो इसके साथ आप इसे मिला करके दें। बाकी कॉपर वगैरह सब इसमें मिल जाएगा और कैल्शियम, फास्फोरस, विटामिन सारे इसमें है, लेकिन जिंक भी इसमें है। लेकिन जिंक को आप अगर अलग से ऐड करेंगे स्किन डिजीज़ में तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा जो प्लेटिनम हमने इंजेक्शन लगाया था वो इंजेक्शन कंटिन्यूसली महीने भर तक काम करता है शानदार तरीके से। बाकी तो कंपनी तीन महीने के लिए कहती है, लेकिन महीने भर तक बहुत अच्छा काम करता है, यानी वापस आपको हाईटेक रिपीट करने की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि पेट के वर्म्स भी हो रखे हैं या उसकी वजह से भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो हाईटेक का सॉल्यूशन आता है, सिरप आती है। तो ये सिरप भी सौ किलो के पीछे हम पच्चीस एम एल देते हैं, यानी वजन के चौथे हिस्से को हम एम एल में कन्वर्ट करेंगे। अगर मान लीजिए साठ किलो की बकरी है तो साठ किलो को चौथा हिस्सा क्या हुआ, पंद्रह किलो, तो साठ किलो पे पंद्रह एम एल हमें देना है, यानी चौथे हिस्से को हमें एम एल में कन्वर्ट करना है। इसके अलावा ये जो ट्रीटमेंट हमने बताया है पूरी तरीके से प्रेगनेंसी सेफ है, कोई दिक्कत नहीं है। कई भाई पूछते हैं कि आइवरमेक्टिन प्रेगनेंसी सेफ है क्या? प्रेगनेंसी में आइवरमेक्टिन कोई दिक्कत नहीं करता बकरियों में और भेड़ों में। गाय भैंस की अलग बात है, वो हम गाय भैंस वाला जो चैनल है रामावत वेट्स क्लब, उस पर चर्चा करेंगे। बाकी बकरियों में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं करेगा। और ये इलाज जैसे पाउडर हम दे रहे हैं तो ये लगभग महीने भर तक चलेगा, तो धीरे धीरे करके स्किन डिजीज़ जो है वो एकदम से ठीक हो जाएगी।